Khesari lal yadav Bhojpuri cinema के सुपरस्टार हैं। khesari lal yadav का जन्म 15 मार्च 1986 को ग्राम थाना डी सारण बिहार में हुआ। इनके पिता का नाम मंगरू लाल है, जो सुबह रेहड़ी लगाकर चना बेचते थे और रात को सुरक्षा गार्ड की नौकरी करते थे। बचपन में khesari lal yadav भैंस चराने व दूध बेचने का भी काम किया करते थे। बचपन में ग्राम में संगीत पार्टी आई तो उन्होंने भी केसरी के चाचा के कहने से गाने का मौका दिया। विद्यालय में भी khesari lal yadav अच्छा गाते थे, इसकी वजह से उन्हें इनाम मिलते थे। इनके पास खेती की ज़मीन बहुत कम थी। खेसारी बचपन में रामायण और महाभारत का गान किया करते थे तो उनके बदले 10-20 रुपये मिल जाया करते थे। khesari lal yadav अपने पिता के साथ ओखला दिल्ली चले गए, वहीं पर लिट्टी चोखा बेचने लगे। इस बीच khesari lal yadav की शादी हो गई। उसके बाद पिता और पत्नी के साथ लिट्टी चोखा बेचने लगे, जिसे वे झोंपड़ी में बनाया करते थे। किसी प्रकार बारह हज़ार रुपये एकत्र किया और अपना कैसेट निकलवाया, जो फ्लॉप हो गया। कुछ दिन बाद चौबीस हज़ार रुपये एकत्र कर दूसरी कैसेट निकलवाई, जो थोड़ी बहुत चली। उसके बाद खेसारी के कैसेट कंपनी पर बनने लगी और उस पर कैसेट की बिक्री खेसारी को खुद करनी पड़ती थी। खेसारी कैसेट की दुकान पर सेल्समैन बनकर जाते कि हमारी कैसेट रख लो। कुछ रख लेते थे, कुछ नहीं रखते थे। खेसारी जो पोस्टर चिपकाते थे उन्हें भी फाड़ देते थे। कभी-कभी गाली गलौच भी हो जाया करती थी। khesari lal yadav ट्रेन, बस और पैदल में सफ़र किया करते थे ताकि वो अपनी कैसेट की बिक्री कर सकें। जहाँ शादी होती थी वहाँ अपनी कैसेट देते थे और बोलते थे कि हमारी कैसेट भी बजा दो। खेसारी के लिए यह समय बहुत कठिन और संघर्षमय था। उस समय यूट्यूब का ज़माना नहीं था। इस समय एक मेला में एक गाना गाया, वह कैसेट बहुत चला और खेसारी स्टार बन गए और पैसा भी आना शुरू हो गया। तब खेसारी ने लिट्टी चोखा बेचना बंद कर दिया। सन 1912 में बलिया के आलोक सिंह ने खेसारी को लेकर फिल्म बनाई साजन ससुराल, जो बहुत हिट हुई। उसके निर्देशक प्रेमांशु थे और हीरोइन स्मृति सिन्हा थी। इसके बाद khesari lal yadav की तीन फिल्में सिल्वर जुबली हुई, जो 50-50 दिन चली और 30-40 हॉल में चली। खेसारी लाल शुरू से मुंबई जाने का प्लान करते थे और बाद में वो मुंबई अपने दोस्त विकास सिंह के पास पहुंच गए और वहीं रहे। आज khesari lal yadav मुंबई में अपने परिवार सहित रहते हैं। khesari lal yadav का वास्तविक नाम शत्रुघ्न यादव है। बचपन में गायकों के बीच शत्रुघ्न बहुत छोटे थे, तो खेसारी दाल जैसे छोटी होती है उसी प्रकार से शत्रुघ्न दिखाई देते थे, और तो यहीं से उनका नाम खेसारी पड़ा। सभी लोग उनको खेसारी कहने लगे। खेसारी की पत्नी का नाम चंदा देवी है। खेसारी भोजपुरी के सुपरस्टार हैं और 2016 में भोजपुरी फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता और 2019 में संघर्ष फिल्म के लिए 4 पुरस्कार जीते। 2019 में रियलिटी शो बिग बॉस में भी हिस्सा लिया। khesari lal yadav ने अपनी फिल्मों की शूटिंग लंदन और दुबई में भी की है। 2022 में आज की फिल्म की पटकथा भी लिखी है। 2022 में khesari lal yadav के गाने यूट्यूब पर टॉप पर रहे हैं। अभी तक khesari lal yadav ने लगभग 70 फिल्में की हैं और 5000 गाने गाए हैं। खेसारी भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार हैं। खेसारी एक साधारण बालक से लेकर एक साधारण नवयुवक से लेकर इतने बड़े स्टार बने हैं, अतः ये बहुत ही संघर्ष की गाथा है। और खेसारी लाल का जीवन आम आदमी के लिए, हर नवयुवक के लिए एक प्रेरणा देता है। अगर कोई आदमी संघर्ष करेगा तो वो भी सुपरस्टार बन सकता है।